नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। आज हम लोग डिस्कस करेंगे Tata Power company के ऊपर। जी हाँ, जो एक मिड कैप कंपनी है और जो पावर सप्लाई इसका मेन बिजनेस है। तो पहले चलते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स की ओर। कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो बत्तीस हज़ार दो सौ अट्ठासी करोड़ का है। तो आप कह सकते हैं ये एक मिड कैप कंपनी है। कंपनी का डिविडेंड परसेंटेज बहुत ही बहुत ही अच्छा है, 155% का डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है 1.53% का। कंपनी का earning per share power company के हिसाब से ठीक ही है 1.42। अब चलते हैं कंपनी की कुछ स्ट्रेंथ के ऊपर। कंपनी का जो नेट कैश फ्लो है वो लगातार ग्रो कर रहा है और जो कैश आ रहा है ऑपरेटिंग एक्टिविटी से वो भी लगातार ग्रो कर रहा है। कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर का ग्रोथ है वो ग्रो कर रहा है, उसके साथ साथ जो बुक वैल्यू है पर शेयर का वो भी लास्ट दो साल से इम्प्रूव कर रहा है। उसके साथ कंपनी का प्रोमोटर का जो शेयर गिरवी हुआ था, प्लेज यानी कि गिरवी, उस वो भी धीरे धीरे डिक्रीज कर रहा है, यानी कि कम रहा है, वो घट रहा है। और उसके साथ साथ जो शॉर्ट स्ट्रॉन्ग मूवमेंट मतलब कि price above short medium long terming moving averages, मतलब कंपनी का जो स्टॉक है वो शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेजेस में सब में अच्छा कर रहा है। अब चलते हैं कंपनी के रिटर्न्स की ओर, यानी कि कंपनी प्रीवियस दिनों में जो रिटर्न दिया है उसके ऊपर बात करेंगे। एक वीक में थ्री परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है, तीन मंथ में तेरह परसेंट के आसपास, छः मंथ में नब्बे परसेंट के आसपास, एक साल में दो सौ छत्तीस परसेंट के आसपास, दो साल में इक्यावन परसेंट के आसपास और तीन साल में अठारह परसेंट के आसपास। सिर्फ वन मंथ में चार परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न है, उसके अलावा सब कुछ सब रिटर्न पॉजिटिव में है। अब चलते हैं कंपनी के टेक्निकल्स और वेरियस जो इंडिकेटर्स है वो क्या बता रहा है। वो वेरी इस कंपनी को वेरी बुलिश दिखा रहा है। क्यों दिखा रहा है, चलते हैं उसकी ओर। जैसे कि मैं पहले कह रहा था, पाँच दिन का जो मूविंग एवरेज है, दस दिन का, बीस दिन का, पचास दिन का, सौ दिन का, दो सौ दिन का, सब बुलिश दिखा रहा है। जो इंडिकेटर्स होते हैं technical, R S I, M A C D, R O C, C C I, इसके अलावा भी बहुत इंडिकेटर्स इसको या फिर बुलिश दिखा रहा है या फिर बियरिश दिखा रहा है। तो चलते हैं मार्केट क्रॉसओवर में। पाँच बीस D M A crossover bullish दिखा रहा है, पचास दो सौ D M A crossover अच्छा खासा जो इन्वेस्टर लोग इसको देख के इन्वेस्ट करते हैं ये इसको बुलिश दिखा रहा है, और जो मिड टर्म का है वो थोड़ा बियरिश दिखा रहा है।
अब चलते हैं Tata Power का स्टॉक अभी इतना क्यों बुलिश दिखा रहा है उसके ऊपर। तो एक कारण है Tata Power ने हाल फिलहाल में 25 साल के लिए एक कमर्शियल ऑपरेशन एग्रीमेंट किया है और वो पावर परचेस एग्रीमेंट है। तो क्या है एक पावर परचेस एग्रीमेंट, डिटेल्स में आपको बताते हैं। हाल फिलहाल में 60 मेगावाट का एक सोलर प्रोजेक्ट गुजरात ऊर्जा विकास निगम के साथ ये कंपनी एक ऑर्डर मिला है इस कंपनी को डेवलप करने के लिए। और उसके साथ साथ ये कंपनी जो ये पावर प्रोजेक्ट बिल्डअप करेगी, उसके साथ जो उसके बाद जो ये एनर्जी प्रोड्यूस करेगी वो पूरा एनर्जी यानी कि 60 मेगावाट का वो पूरा एनर्जी जाएगा जी you we N L यानी कि गुजरात ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड इसके पास, और 25 साल का लीज है। ये भी इस कंपनी का स्टॉक के लिए एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम क्रिएट कर रहा है। अब चलते हैं कंपनी के ग्रोथ रेशियोज़ की ओर। सबसे अच्छा जो माना जाता है थ्री इयर्स का जो नेट प्रॉफिट कैगर परसेंटेज है वो अब देखिए मार्च 19 को 30 परसेंट के आसपास था, वो 2020 के मार्च में 81.63 यानी कि 82 परसेंट के आसपास हो गया है। बहुत सिग्निफिकेंट ग्रोथ है यहाँ पे। उसके साथ देखिए तीन ईयर का जो कैगर सेल्स है परसेंटेज वो देखिए मार्च 2019 को 0.43 था, वो अब बढ़ के 1.84 हो गया है, यानी कि चार गुना बड़ा है कैगर सेल्स परसेंटेज, जो जो कि बहुत ही एक सिग्निफिकेंट और पॉजिटिव व्यू रखता है इस शेयर के ऊपर। अब चलते हैं कंपनी का जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है वो उसके ऊपर, वो 1.14 था, वो अब 1.31 हो गया है, जो कि एक अच्छा साइन है। उसके साथ साथ कंपनी का जो डेप्ट है वो भी घटा है, उसका जो प्रूफ है आप देख सकते हैं डेट इक्विटी रेशियो जो मार्च 2019 को 2.68 था, वो अब घट के 2.47 हो गया है, यानी कि कंपनी लगातार अपने जो डेट है, लोन है, वो घटा रहा है। अभी वीडियो को ख़त्म करने से पहले और एक डिटेल्स मैं आपको देना चाहूँगी, वो है कंपनी का जो बोर्ड मीटिंग है वो मई 12 को है, यानी कि आज से सात आठ दिन बाद, और उसी दिन रिजल्ट भी निकलेगा और डिविडेंड के ऊपर भी चर्चा करेगी, सॉरी रिजल्ट के ऊपर भी चर्चा होगी बोर्ड मीटिंग में, और उसके ऊपर डिविडेंड जो कंपनी देगी फाइनली उसके ऊपर भी चर्चा होगी। तो एंड करने से पहले एक ही बात मैं बोलूँगा, अगर आप चाहते हैं इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तो आप मिड टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए या, या फिर लॉन्ग टर्म के लिए भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपको 10 से लेकर 15 परसेंट तक रिटर्न मिल सकता है इस कंपनी में, बहुत ही शॉर्ट टर्म के पीरियड में। तो इसी के साथ करते हैं हमारा आज का वीडियो ख़त्म। चलते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उसके साथ साथ ही वीडियो को लाइक कर देना।